कई बार मजबूरी के चलते इंसान अपराध कर बैठता है, लेकिन गुनाह तो आखिर गुनाह है। सिताबर्डी पुलिस थाना अंतर्गत एक बाइक चोरी का मामला आगे आया है, जहां मध्य प्रदेश से खुद का इलाज करने आए युवक ने पैसों की कमी के चलते दुपहिया वाहन चोरी की आपराधिक मामलों को अंजाम दिया। वह कई दिनों से एक्सीडेंट का इलाज करने nagpur आया हुआ था। दरअसल इस मामले की कड़ी को समझते हुए घटना आगे आई है कि कई दिनों पहले अपराधी, जिसका नाम उल्केश वारुइके बताया जा रहा है, जो कि मध्य प्रदेश का रहने वाला है, उसका किसी कार से हादसा हो गया था। उल्केश को भारी मात्रा में चोट आई थी, जिसके चलते इलाज के उद्देश्य से वह nagpur आया, लेकिन इलाज में लगने वाले पैसे चुकाने की परिस्थिति न होने के कारण अपराधी ने दुपहिया चोरी के मामले को अंजाम दिया, जिसमें लगभग आसपास की पांच बाइक उसने चुराई है, ऐसा कार्रवाई के दौरान आगे आया है। गौरतलब है कि nagpur शहर सहित nagpur ग्रामीण क्षेत्रों से भी उसने दोपहिया वाहन को चुराया था। कुछ दिन पहले आरोपी ने रामदास पेठ स्थित वसंत मेडिकल स्टोर की पार्किंग से एक पुलिस कर्मचारी की गाड़ी को चुरा लिया था। इस मामले की जांच के दौरान पुलिस को आरोपी मिठानीम परिसर में गाड़ी को धक्का देते हुए ले जाते समय पुलिस के हाथ लग गया था। पूछताछ में उसने पास मिली गाड़ी चोरी होने की बात कबूल की। अधिक पूछताछ करने पर उसने चार अन्य दुपहिया वाहनों को भी चोरी करने की बात कबूल की, जिन्हें पुलिस ने आरोपी के पास से बरामद किया है।
सिताबर्डी पुलिस थाना अंतर्गत अपराध क्रमांक तीन सौ तिरासी अब्लिक तेईस धारा तीन सौ उनासी भादवी के तहत एक मामला दर्ज हुआ था दुपहिया वाहन चोरी का। उसमें कंप्लेनेंट प्रवीण चौधरी रामदास पेठ स्थित एक हॉस्पिटल में उपचार करने आए थे, तो उन्होंने पुष्पकुंज अपार्टमेंट की पार्किंग में गाड़ी पार्क की थी, तो वो गाड़ी चोरी हो गई थी। कल रात अट्ठाईस छः दो हज़ार तेईस के रात में डीबी पथक के पीएसआई तिवारी और उनका स्टाफ जब पेट्रोलिंग कर रहे थे तो एक आदमी संशयित तरीके से दुपहिया वाहन ढकलते हुए लेते जा रहा, लेके जा रहा था। तो मिठानीम दरगाह से वो आरोपी को ताबे में लेके उसको पूछताछ करने पर यह बात सामने आई कि ये दुपहिया गाड़ी सीताबर्डी के अपराध क्रमांक तीन सौ तिरासी अब्लिक तेईस में चोरी हुई वाली, वाली गाड़ी है। तो वो गाड़ी पुलिस थाने में बरामद की। जब जिस इसम को ताबे में लिया उसका नाम है अलकेश दारू उइके, उम्र 25 साल, रहना ग्राम हिवरा, तहसील अटनेर, जिला बैतूल, मध्य प्रदेश का रहवासी है। तो उसको हिरासत में लेने के बाद में जब डिटेल में उसके पास उसकी तरफ तफ्तीश की तो पुलिस को ये जानकारी सामने आई कि इसके अलावा भी उसने और चार गाड़ी दुपहिया गाड़ी, एक कलमेश्वर, एक वरुड़ जिला अमरावती और nagpur के nagpur शहर स्थित अन्य थानों के अंतर्गत दो गाड़ियां, ऐसे एक कुल चार अन्य गाड़ियां भी इसने चोरी किया है। तो वो भी गाड़ियां हमने बरामद की है। आरोपी अभी कस्टडी में है।
कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ मनीष टेमरे, INBCN NEWS nagpur।